देखिए, आज जिस व्यक्ति और व्यक्तित्व के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यदि उनके नियमों का अनुकरण आपने अपनी लाइफ में किया तो ये बात निश्चित है कि आप बहुत अधिक सफलता हासिल करेंगे। और ये नियम 5000 साल पुराने हैं और आज भी मैनेजमेंट में इन्हीं नियमों का अनुकरण किया जाता है। भारत में आचार्य chanakya का नाम ऐसे दुर्लभ व्यक्ति के रूप में जाना जाता है जिन्होंने अनेकों क्षेत्रों में, जैसे प्रबंधन का क्षेत्र है, अर्थशास्त्र है, विधि नेतृत्व है, राजनीति है, लेखा विधि है, इनमें निपुणता हासिल की है। और यहाँ तक कि चंद्रगुप्त मौर्य जो शासक हुए, उनको भी सिंहासन पर बिठाने के पीछे जो हाथ है वो उस व्यक्ति का है और उस व्यक्ति का नाम है गुरु आचार्य chanakya, जिन्हें किंग मेकर के नाम से भी जाना जाता है। तो भारत देश में जब सिकंदर ने राज किया था और सिकंदर को मात देने के पीछे भी chanakya का ज्ञान और बुद्धि कौशल प्रयोग किया गया था। chanakya द्वारा उस जमाने में दिए गए जो सूत्र थे वो आज भी समान रूप से लागू होते हैं, चाहे वो राजनीतिक क्षेत्र हो, प्रबंधन हो, नेतृत्व हो, शासन हो, व्यापार हो, उनमें ठीक रूप से प्रयोग किए जाते हैं। राधा कृष्णन पिल्लई ने एक बुक लिखी थी अभी कुछ समय पहले, corporate chanakya, जिसमें प्रबंधन के बहुत बेहतरीन सूत्र और गुण बताए हैं। दोस्तों, यदि आप कॉर्पोरेट जगत में शीर्ष तक पहुंचना चाहते हैं तो मेरी एक बात ध्यान रखना, गुरु chanakya ने चार ऐसी शक्तियां बताई हैं कि अगर आप उन चार शक्तियों को हासिल करते हैं तो आप अपने कॉर्पोरेट जगत में, अपनी इंडस्ट्री में टॉप तक पहुंचेंगे। और ये चार शक्ति हैं। सबसे पहली जो शक्ति है वो है बौद्धिक शक्ति, दूसरी शक्ति जनशक्ति, वित्तीय शक्ति, उत्साह एवं मनोबल की शक्ति। बौद्धिक शक्ति का मतलब है आपको अपने बौद्धिक ज्ञान में निरंतर वृद्धि करनी है। ध्यान रखिए, कॉर्पोरेट जगत में वही शीर्ष पर पहुंचेगा जो सबसे अधिक बुद्धि कौशल का प्रयोग करेगा। जनशक्ति मतलब लोगों की शक्ति, आपके पास एक वैल्यूएबल टीम होनी चाहिए, सशक्त लोगों की टीम आपके पास होनी चाहिए। वित्तीय शक्ति मतलब फाइनेंशियल पावर। जब आपकी फाइनेंशियल पावर बहुत स्ट्रांग होगी तो अभी आप किसी भी चीज़ को हासिल कर पाएंगे और कॉर्पोरेट जगत में एक बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल कर पाएंगे। उत्साह एवं मनोबल की शक्ति, आपका उत्साह जो है ना और जो मनोबल है वो हमेशा स्ट्रांग होना चाहिए। आप हमेशा पॉजिटिव एनर्जी के साथ होने चाहिए, आपके अंदर वो एनर्जी होनी चाहिए कि आप लोगों को लीड कर पाएं। गुरु chanakya ने व्यवसाय के सात ऐसे स्तंभ बताए हैं कि अगर आप उन सातों स्तंभों को ठीक से समझ जाएं तो आपकी सफलता निश्चित है। आपको उन सभी सात स्तंभों पर अपने बिजनेस को टिकाए रखना है और मजबूती से हर स्तंभ को तैयार करना है। तो सबसे पहला जो स्तंभ है वो है राजा, मतलब मालिक, किसी भी व्यवसाय का मालिक जो उस व्यवसाय को चलाना चाहता है। दूसरा मंत्री यानी प्रबंधक, आपकी जो मैनेजमेंट की टीम है वो बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, अपडेटेड होनी चाहिए, मोटिवेटेड होनी चाहिए और सभी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के साथ होनी चाहिए। राष्ट्र, राष्ट्र मतलब व्यापार, बाजार, जहां पर आपको ग्राहक मिलता है। किलाबंदी नगर, मतलब उस ज़माने पे कहा जाता था कि किलाबंदी हमने की हुई है, एक ऐसा कवर्ड एरिया है जहाँ पर हम काम करते हैं, जिसको आज के समय में कार्यालय या मुख्यालय कहते हैं, आपका वर्क प्लेस या आपका हेड office कह सकते हैं। राजकोष मतलब आपकी फाइनेंशियल पावर, चाहे वो कैश हो, कैश इन हैंड हो, बैंक हो, आपकी लिक्विडिटी कितनी स्ट्रांग होगी। सेना यानी टीम, मतलब आपकी टीम किस तरह से सक्षम होगी उन चीज़ों को हासिल करने के लिए। उसके बाद है सहयोगी। सहयोगी में आते हैं मित्र और सलाहकार। आज अगर आपको बिजनेस में डेवलपमेंट करना है ना, तो आपके अच्छे सलाहकार होना बहुत ज़रूरी है। तो गुरु chanakya ने ये सात ऐसे स्तंभ बताए थे कि यदि आप इन सातों स्तंभों पर बराबर बैलेंस बनाए रखते हैं तो आप अपने बिजनेस में बहुत अधिक सफलता हासिल करते हैं। और सफलता को हासिल करने के लिए उन्होंने तीन मार्ग बताए थे। गुरु chanakya कहते हैं कि सफलता को इन तीन ही रास्तों से हासिल किया जा सकता है। उसमें से पहला रास्ता है परामर्श द्वारा सफलता, मतलब जो लोग उस चीज़ में बहुत अधिक सफलता हासिल कर सक कर चुके हैं उनसे अच्छा परामर्श करना, उनकी नॉलेज से चीज़ों को सीखना और समझना और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करना। दूसरा, ताकत द्वारा सफलता। और ताकत कैसी आएगी? जब आपके seven pillar of business strong बनेंगे तो आप एक ताकतवर व्यापारी होंगे, बिजनेसमैन होंगे। और तीसरी जो शक्ति है वो है कर्म शक्ति, मतलब कितना बेहतर आप कार्य करने के लिए सक्षम हैं, इस पर भी निर्भर करता है कि आपका व्यापार कितनी सफलता तक पहुंचेगा। सफलता के इन तीन मार्ग के साथ साथ गुरु chanakya ने कहा था कि शत्रु चुनने का जो विकल्प होता है ना, वो आपके हाथ में नहीं होता। मतलब शत्रु को आप चूज नहीं करते, वो तो मार्केट में ऑलरेडी होता है। कॉम्पिटिटर आप डिजाइन नहीं करते, कॉम्पिटिटर ऑलरेडी होता है। इसीलिए उससे निपटने का सही मार्ग चुनना बहुत ज़रूरी है। फाइन, इसीलिए ज़रूरी है कि आप ये समझें कि कैसे आप अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाएं कि आपके शत्रु कभी भी आपको मात ना दे सकें। और जब हम शत्रु की बात करते हैं या कॉम्पिटिटर की बात करते हैं तो उसको कभी भी कमज़ोर ना समझें। नंबर वन, उसको कभी कमज़ोर ना समझें। दूसरी बात, अच्छी तरह से उसको समझ लें कि आपका जो कॉम्पिटिटर है वो किस स्ट्रेटेजी का अनुकरण करता है, कौन से नियमों को मानता है, किस तरीके से काम करता है और वो कितना अपडेटेड है। और तीसरी महत्वपूर्ण बात, अभ्यास, अभ्यास और अधिक से अधिक अभ्यास। आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप सक्षम बनेंगे और जब आप निरंतर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपकी सक्षमता जो होगी वो अपनी चरम सीमा तक होगी। दूसरी बात कि बड़ी से बड़ी समस्या को ना शांत चित्त रहकर ही हल किया जा सकता है, इसीलिए हमेशा शांत चित्त रहें, मतलब एकदम कूल रहें। जब आप कूल रहेंगे तो आपकी जो एनर्जी है वो बूस्ट होगी और आप आसानी से हर समस्या का समाधान कर पाएंगे। इसीलिए कहते हैं कि समस्या का अपना खुद का कोई आकार नहीं होता, ये तो आपके हल करने की क्षमता पर निर्भर करता है कि वो समस्या आपके लिए छोटी है या बड़ी। यदि आप समस्या को हल करने में सक्षम हैं तो समझ लीजिए वो समस्या आपके लिए छोटी है, और यदि आप समस्या को हल करने में सक्षम नहीं हैं तो आपको ऐसे विकल्प चुनने हैं, ऐसे लोगों का चयन करना है जिनके सामने वो समस्या छोटी हो, या अपनी योग्यता में इतना इजाफा करना है कि आने वाले समय में वो समस्या आपके लिए बहुत छोटी हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट नियम गुरु chanakya ने corporate chanakya में बताया है। आप देखिए 5000 साल से आज तक भी कॉरपोरेट में, Management में, एमबीएज में, कॉलेजेस में ये सारी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं। ज़रूरत है केवल उनका अनुकरण अपने जीवन में करने की। आप इन नियमों का अनुकरण अपने व्यवसाय में करें, अपनी पारिवारिक लाइफ में करें, अपने निजी जीवन में करें, तो आपको सफलता निश्चित मिलेगी।